Welcome back to my channel. जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है बहुत ही सुंदर सा Wedding Card और बीच वाले पार्ट में भी देखिए एक कार्ड रखा हुआ है और साइड में भी आप देखिए प्रिंटेड है यहाँ पे। तो सबसे पहले हमारा जो ये बीच वाले पार्ट में जो हमें कार्ड मिला था इसको हम फोल्ड करके कट कर लेंगे, क्योंकि हमें साइड वाले जो पार्ट हैं उनको हाइड करना है। और ये पीछे वाला जो पार्ट था ये ब्लैंक था, तो हमने सोचा क्यों ना इसी को ही यूज़ कर लें। तो हमने साइड में इस तरीके से फिक्स करके अच्छे से प्रेस कर दिया। हमें ग्लू की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि ये काफ़ी हार्ड था। अब हमारा जो ये बीच वाला पोर्शन है इसमें से हमें ये कपड़ा जो है वो हटाना है, क्योंकि यहीं पे हमें जो है रीयूज़ करने के लिए जो है ऑर्गेनाइज़र बनाना है। तो इस कपड़े को भी हम साइड में कर देंगे, लेकिन हमें इसे फेंकना नहीं है क्योंकि ये भी बहुत ही अच्छा कपड़ा है, तो हम इसको भी रीयूज़ करेंगे। बट इससे रिलेटेड वीडियो मैं नेक्स्ट टाइम डालूंगी, बट अभी फ़िलहाल हम जो ये कार्ड है इसका रीयूज़ करते हैं। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से हमने इसको जो है खाली कर लिया। अब हम यहाँ पे एक रोल लेंगे, ये एक कॉटन का रोल है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं, क्योंकि हम ज्वेलरी ऑर्गेनाइज़र बना रहे हैं तो कॉटन की ज़रूरत तो पड़ेगी। और रोल मैंने इसलिए यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, देखिए ये बिल्कुल फ्लैट होता है और देखिए कितने अच्छे से ये पैक है। अगर आप घर में रखी हुई कॉटन यूज़ करते हैं तो अगर आप उसके ऊपर ज्वेलरी वगैरह कुछ भी सामान रखते हैं वो उसमें चिपक जाती है। तो यहाँ मैं इसलिए ये कॉटन का रोल यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए साइज़ के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर कट कर लिया है और दोनों ही साइड में हम अच्छे से यहाँ पर नीचे की साइड कॉटन बिछा देंगे। आप चाहे तो डबल लेयर भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे सिंगल लेयर ली है। अब बारी आती है ज्वेलरी की। तो यहाँ देखिए मैंने जो नेकलेस है उसको इस तरीके से डोरी को खींच के अच्छे से मैंने नॉट टाई कर दिया है और यहाँ पे इसको फैला के इस तरीके से रख दिया। अब बारी आती है इयरिंग की। तो यहाँ देखिए बिल्कुल इसकी मैचिंग के साथ के इयरिंग मैंने इस तरीके से रख दी है ताकि ये देखने में सुंदर लगे और ईजिली आप जब ढूंढते हैं अपना सेट तो इयरिंग इधर उधर रखे होते हैं तो आपको वो भी दिक्कत नहीं आएगी। एक साथ ही आपका सेट और इयरिंग दोनों साथ में मिल जाएंगे। इसी तरीके से देखिए दूसरा सेट भी मैंने ऑर्गेनाइज करके रख दिया है। अब बारी आती है तीसरे की। तो तीसरे वाले सेट को भी हम यहाँ पे इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके इयरिंग के साथ अच्छे से मैनेज कर देंगे। तो यहाँ हमने एक एक करके देखिए यहाँ पे चार सेट मैंने यहाँ पे रखे हुए हैं और बिल्कुल भी देखिए ना तो एक दूसरे से टच हो रहे हैं और इयरिंग भी काफ़ी अच्छे से आपको दिखाई दे रहे हैं कि मैचिंग के हैं। तो यहाँ हमने इसको ऐसे एज अ ऑर्गेनाइज़र यूज़ कर लिया है। अब इसको थोड़ा और सेफ्टी से रखने के पर्पज़ से मैंने यहाँ पे देखिए एक ट्रांसपेरेंट शीट जो है वो इसके ऊपर रख दिया ताकि धूल मिट्टी का भी कोई झंझट ना हो। और ये हमारा ऑर्गेनाइज़र बिल्कुल रेडी हो गया है। इसी तरह मेरे पास एक ड्राई फ्रूट का भी बॉक्स था, तो मैंने सोचा उसको भी इसी तरीके से रीयूज़ कर ले। तो सेम पैटर्न के थ्रू मैंने यहाँ पे देखिए यहाँ पे इयरिंग उसमें लगा दी हैं। आप देख सकते हैं जब आप जाते हैं मैचिंग के इयरिंग ढूंढते हैं तो आप के इयरिंग इधर उधर रखे होते हैं तो मिलते नहीं हैं जल्दी से। तो इस तरह से आप इसको ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं और आपको ढूंढने में भी कोई परेशानी नहीं होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।